आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में बोला गया फ़ंक्शन का जो डोमेन है वो रियल नंबर है और कोडोमेन भी रियल नंबर है। तो फ़ंक्शन हमारा डिफाइन हो रहा है mod of x minus greatest integer function of x when जब मेरा greatest integer function of x हमारा क्या है? odd है। और जब मेरा greatest integer function of x even होगा, उस समय जो फ़ंक्शन है वो x minus greatest integer function of x minus one का मॉड है। ओके अब देखो, इन्होंने बोल रखा है कि what will be the area bounded by the curve y equal to f x within zero से फोर यानी कि x का वैल्यू जब जीरो से फोर वेरी कर रहा होगा तो उस समय y equal to f x के द्वारा जो हमारा एरिया बाउंड होगा, वो क्या होगी, ये हमसे पूछी गई है। ओके सबसे पहले अपन देखें तो फ़ंक्शन हमारा कुछ इस टाइप में डिफाइन हो रहा है। F जो है, वो हमारा एक तो x minus ji I F यानी कि greatest integer function of x है, उसका मॉड है, ठीक है। जब हमारा क्या है व्हेन जब मेरा जी एफ़ ऑफ़ एक्स हमारा क्या होगा odd होगा, ठीक है। और जब मेरा when g f of x मेरा अगर even हो गया तो उस समय जो फ़ंक्शन है वो हमारा क्या है? तो x minus g f of x minus one का मॉड है, ऐसा कुछ दे रखा है। हमें मतलब है ज़ीरो से फोर तक तो मैं बात करता हूँ यहाँ पे कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाता हूँ, ठीक है, और ग्राफ को अपन ड्रॉ करते हैं। तो ये हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस होगा मान लो, ये एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है, ठीक है। अब देखो, यहाँ पे सबसे पहले अपन देखें ज़ीरो से फोर तक इंटरवल मैं तोड़ लेता हूँ तो ये हमारा ओरिजिन ज़ीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर, ओके। तो ज़ीरो से फोर तक हमें मतलब है, ये हमने देख लिया। अब अगर मैं x का वैल्यू ज़ीरो से वन तक वेरी कराऊँगा, ठीक है, सबसे पहले अपन फ़र्स्ट वाला इंटरवल के लिए अपन यहाँ पे देख रहे हैं, तो जब मेरा x zero से मान लो वन तक होगा, ठीक है, तो उस समय g I f of x मेरा क्या देगा? देखो जी I F of x मेरा क्या होता है कि अगर x zero से वन वेरी कर रहा है तो लेफ़्ट वाला जो नियरेस्ट इंटीजर होता है वही हमारा जी एफ़ ऑफ़ एक्स हो जाता है। तो लेफ़्ट वाला जो हमारा नियरेस्ट इंटीजर है वो ज़ीरो है, तो जब मेरा x zero से वन वेरी कर रहा होगा तो जी एफ़ ऑफ़ एक्स में एक्स मेरा क्या बन जाएगा? ज़ीरो बन जाएगा। अब ज़ीरो मेरा ऑड नंबर तो है नहीं, इवन है, यानी कि जी एफ़ ऑफ़ एक्स जब मेरा इवन होगा तो उसमें फ़ंक्शन तो मेरा ये था, तो यहाँ पे अपन रख देते हैं, तो y इक्वल टू मेरा क्या आ जाएगा, जो फ़ंक्शन है y इक्वल टू मेरा क्या बन जाएगा, x माइनस, ये तो ज़ीरो बन गया, तो ये आ गया वन, ठीक है, तो x माइनस वन बन गया, ओके, और इसका मॉड ऐसा कुछ बन गया भाई। अब ज़ीरो से वन के लिए अपन ग्राफ ड्रॉ करते हैं, तो जब मैं x का वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो रख दूँगा, ठीक है, तो x का वैल्यू जब ज़ीरो रखूँगा तो उस समय y मेरा क्या है, माइनस वन का मॉड दैट इज़ वन, तो वन मेरा यहाँ पे होगा मान लो, तो यहाँ पे आ गया पॉइंट, ठीक है, तो पॉइंट तो एक यहाँ पे आ गया, ठीक है। दूसरा जब मेरा x का वैल्यू वन होगा तो उस समय y क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा, यानी कि पॉइंट यहाँ पे होगा, तो जो हमारा लाइन होगा वो इस टाइप में होगा लाइन, ठीक है, यानी कि इसको और इसको मिला के ये लाइन आ गया, ठीक है, तो ज़ीरो से वन तक ये हमारा ग्राफ बन गया। अब अपन सेकेंड के लिए देखते हैं, जब मेरा x वेरी कर रहा होगा वन से टू, ठीक है, जब मेरा x वेरी कर रहा होगा वन से मान लो टू तक, ठीक है। अब देखो वन से टू में अगर जी एफ़ ऑफ़ एक्स अपन देखें तो हमारा लेफ़्ट वाला जो नियरेस्ट इंटीजर होता है वही वैल्यू देता है जी एफ़ ऑफ़ एक्स, तो ये क्या दे देगा, वन दे देगा, ठीक है। तो जब वन है तो g f of x one, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ऑड नंबर दे रहा है, तो ऑड के लिए ये हमारा फ़ंक्शन था, तो y इक्वल टू क्या आ जाएगा, x minus तो y is equal to हो जाएगा यहाँ पे mod of x minus g f of x हमारा क्या आ रहा, वन आ रहा, तो x माइनस तो x माइनस वन का मॉड आ गया, ठीक है। अब देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे x इक्वल टू अगर मैं वन रखूँ, इसमें x इक्वल टू वन रखूँ तो वन माइनस वन जीरो, तो y का वैल्यू जीरो, ठीक है, यानी कि ये पॉइंट ही रहा इटसेल्फ। अब मैं टू रखता हूँ x का वैल्यू, तो टू रखूंगा तो two minus one that is one, तो y का वैल्यू वन आ गया, तो यानी कि ये पॉइंट आ जाएगा टू पे वन, ठीक है। अब इन दोनों को मिला के एक लाइन खींच देते हैं, तो ये हमारा लाइन आ गया, ठीक है, तो ये लाइन बन जाएगा वन से टू के लिए। अब बात करते हैं टू से थ्री के लिए, तो जब मेरा x वेरी कर रहा होगा टू से थ्री, तो उस समय जी एफ ऑफ एक्स हमारा क्या दे देगा, टू दे देगा, ठीक है, यानी कि लेफ्ट वाला जो नियरेस्ट इंटीजर होता है वो जी एफ बन जाता है। अब x g f of x अगर मेरा टू है यानी कि इवन है, तो इवन के लिए ये हमारा फंक्शन था, तो ये आ जाएगा मॉड ऑफ, ठीक है, इसलिए y आ जाएगा mod of x minus g f of x हमारा क्या है, टू है और माइनस वन, ऐसा बन गया, तो ये आ जाएगा x माइनस थ्री का मॉड। अब क्या करते हैं अपन यहाँ पे सबसे पहले टू पुट करते हैं x का वैल्यू, तो टू पुट करूंगा तो two minus three that is minus one, minus one का मॉड हमारा क्या आ जाएगा वन, ठीक है, तो यानी कि वैल्यू हमारी यहीं पे रही, अभी वन रहा, और थ्री पुट करूंगा तो थ्री माइनस थ्री यानी कि जीरो, यानी कि ये पॉइंट आ जाएगा। अब इन दोनों को मिला के अपन लाइन खींचते हैं तो ये हमारा लाइन बन जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ ये हमारा लाइन बन गया, ठीक है। अब थ्री से फोर के लिए बात करते हैं अपन, जब x मेरा थ्री से फोर की ओर वेरी कर रहा होगा तब हमारा जी एफ ऑफ एक्स क्या बन जाएगा, तो लेफ्ट वाला जो हमारा नियरेस्ट इंटीजर है यानी कि थ्री बन जाएगा, ठीक है। अब थ्री तो हमारा ऑड नंबर है, तो ऑड के लिए हमारा फंक्शन ये था यानी कि mod of x minus three, ठीक है, तो क्या आ जाएगा ये y, y आ जाएगा mod of x minus three का मॉड आ जाएगा, ठीक है। अब इसके लिए अपन क्या करते हैं, सबसे पहले मैं थ्री पुट करता हूँ x का वैल्यू, तो थ्री माइनस थ्री यानी कि जीरो, तो ये पॉइंट हमारा यहीं पे रहा। अब जब मैं फोर पुट करूंगा इसमें तो four minus three that is one, यानी कि हमारा ये पॉइंट वन पे आ जाएगा फोर पे, ठीक है, यहाँ पे। तो इन दोनों को मिला के फिर से एक लाइन ड्रॉ कर दो, तो ये लाइन हमारा बन जाएगा, ठीक है, ये देखो ये हमारा लाइन बन गया। अब इन्होंने क्या बोल रखा था, जीरो से फोर तक, ठीक है, तो जीरो से फोर तक जो हमारा एरिया बाउंड हो रहा है वो अपन ड्रॉ कर लेते हैं। तो x इक्वल टू जीरो तो हमारा इटसेल्फ वाई एक्सिस है, और x इक्वल टू फोर हमारा ये वाला पॉइंट हो जाएगा, ठीक है, x इक्वल टू फोर। तो यहाँ पे जो हमारा एरिया कवर हो रहा है जीरो से फोर में अपन देखें तो एक तो ये एरिया है, ठीक है, एक ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, ठीक है, फिर ये ट्रायंगल, ओके। अब यहाँ से अपन देखें तो अगर मैं यहाँ पे टू पे ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूं, ठीक है, इस पॉइंट से, ठीक है, तो यहाँ पे अपन देखें तो कितने ट्रायंगल हमारे सिमिलर बन रहे हैं, तो वन टू थ्री और फोर, फोर सिमिलर ट्रायंगल बन रहे हैं। अब ये फोर का हमें एरिया चाहिए था, हमसे ये बोला गया था, ठीक है, कि what will be the area bounded by y equal to f x zero से फोर में, ओके। तो ये एरिया हमें पूछा गया है। अब अपन जानते हैं कि अगर चार सिमिलर ट्रायंगल है तो मैं क्या करूंगा, एक ट्रायंगल का एरिया निकालूंगा राइट एंगल ट्रायंगल का, और उसको चार से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो इसका एरिया अपन कैसे निकालेंगे, तो ये एरिया होता है राइट एंगल ट्रायंगल का area half into base into height, ये हमारा फार्मूला होता है। तो यहाँ पे हमारा हाफ इंटू बेस हमारा क्या हो जाएगा, ये वन यूनिट है तो वन, और हाइट भी देखो यहाँ पे वन यूनिट है तो वन, तो ये आ गया हाफ, ठीक है। अब इसको अपन क्या करेंगे, तो one two three four, four ऐसे सिमिलर ट्रायंगल थे तो इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये हमारा टोटल एरिया आ जाएगा, ठीक है। तो एरिया कितना आ जाएगा, टू इंटू टू यानी कि फोर होता है, तो एरिया आ गया टू स्क्वायर यूनिट। तो ये जो एरिया पूछा गया था वो कितना आ जाएगा, टू स्क्वायर यूनिट। तो this is our answer for this question. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।